हेलो बच्चो कैसी चल रही है आप लोग की पढ़ाई आप लोग है अपने चैनल मैस सॉलवर पर जहां आप लोग को मिलती हैं डेली मैस वीडियो और खुब सारा एजुकेशनल कंटेंट तो प्यारे बच्चों ये वीडियो बहुत छोटी सी है लेकिन आप लोग के लिए बहुत important होने वाली है जैसा कि आप लोग के school में अभी online exams चल रहे हैं और MCQ format में आप लोगों से questions पूछे जा रहे हैं तो काफी सारे बच्चों को बड़े level पर ये problem आ रही है कि MCQ उन लोगों को मिलनी पा रहे हैं कहीं से selected MCQs मिल जाएं chapters के ताकि हमारी practice हो पाए अच्छे से तो इसी चीज़ को समझते हुए बच्चों मैंने आप लोगों कहा था कि math से related मेरी पूरी पूरी कोशिश है कि मैं बिल्कुल भी किसी भी बच्चे को कोई problem नहीं आने दूँगा math से related सारी चीज़ अवलेबल कराए जाएंगी इसलिए daily आप लोगो को रात को 8 बजे class भी मिलती है class 10th के लिए और धीर धीरे करके पूरा का पूरा course आप लोगो reduce तो ले बस के हिसाब से भी online exam mcq format वाले और paper में भी mcq आएंगे तो आपके लिए most important ये चीज रहने वाली है एक मैंने पहले real numbers के mcqs की वीडियो भी डाली थी वो भी आप लोगों ने देखी होगी नहीं देखी तो देखना उसके अंदर selected 16 mcqs real numbers के हैं तो बच्चो यहाँ पर अलग-अलग किताबों का use करके ये इसके अंदर mcq जो selected हैं वो मैंने डाले है rd से, rs से, exampler से, ncrt से और sample paper से जहां से जो चीज important थी select करके 15 एक निचोड निकालके इस pdf के अंदर डाल दिया है तो बच्चो ये pdf जो है इसका link मैं description में दे रहा हूँ telegram channel पे जाकर कि वहाँ से इसको अराम से download करो और इन 15 के 15 questions की बहुत अच्छे से practice आप लोग कर लेना आपकी बहुत ज़ादा help होगी ठीक है बच्चो इसके अलावा ये जो pdf है इसके solution आज रात को 8 बजे ठीक आप लोग को available होगे daily जैसे हमारी class चलती है उसी तरह से आज की class में मैं इन 15 questions के solution भी आप लोग को बताने वाला हूँ ठीक तो जो pdf से करना चाहते हैं खुद से काफी बच्चो ने chapter कर लिया होगा वो pdf को download कर लो टेली ग्राम पे जाके अभी और बाकी जो discussion करना चाहते हैं पूरे solution देखना चाहते हैं वो रात को 8 बजे मिलना ठीक है तो बढ़िया से सभी अपनी पढ़ाई करते रहो और अपना ध्यान रखो भहत जादा Thank you